Hello everyone, myself Dr kanchan sharma and you are watching Ask Health Guru. Generally मुझसे patient uterine fibroid, PCOD, PCOS, Bartholin cyst, ovarian cyst या फिर Fibroadinoma, इन सभी के पेशेंट एक क्वेश्चन ज़रूर पूछते हैं कि Ayurvedic Diet plan के बारे में बताएं। तो ये वीडियो बहुत स्पेशल है, इसे लास्ट तक ज़रूर देखें। आयुर्वेदा में तीन दोष होते हैं, वात, पित्त, कफ। अगर ये तीनों दोषों में बैलेंस हो तो शरीर निरोगी रहता है, लेकिन अगर इन तीनों दोषों में कोई इम्बैलेंस होगा तो शरीर में तरह-तरह की बीमारियां उत्पन्न होती हैं। स्पेशली अगर कफ दोष इम्बैलेंस होगा तो ज़्यादातर uterine fibroid, fibroadinoma, PCOD, PCOS, ovarian cyst, Bartholin cyst, ये सभी तरीके की बीमारियाँ होती हैं। तो इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी ऐसा kapha diet plan जो बैलेंस करेगा आपके कफ को। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर शरीर में कफ दोष का इम्बैलेंस हो तो कुछ साइंस आपको मिल सकते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा नींद आना, शरीर में भारीपन रहना, कब्ज़ रहना, इनडाइजेशन होना, थका थका रहना, लेजीनेस होना। तो ये कुछ साइंस हैं, अगर कफ दोष का इम्बैलेंस होगा तो ये आपको मिल सकते हैं। सामान्यतः हमारा जो भोजन होता है वो छह रसों से मिलकर बना होता है। आयुर्वेद में इसे षड रस कहते हैं। वो रस हैं मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय, यानी कि sweet, sour, salty and pungent, bitter, astringent. तो हमें क्या ध्यान रखना है, हमें मधुर, अम्ल, लवण रसयुक्त जो खाना है उसका सेवन हमको कम करना है, वो हमको कम खाना है। क्यों? क्योंकि मधुर, अम्ल, लवण जो ये रस हैं ये कफ को बढ़ाते हैं, तो कफ बढ़ेगा तो आपकी बीमारियां बढ़ेंगी। तो हमें मधुर, अम्ल, लवण का कम सेवन करना है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मधुर की, यानी मीठे की, यानी कि स्वीट की। तो बात करें मधुर रस की, तो आपको मीठा कम खाना है या नहीं खाना है। आपको जितनी भी मीठी चीज़ें हैं, जैसे कि चॉकलेट है, पेस्ट्री है, कैंडी है, मिठाइयाँ हैं, आइसक्रीम है, बाज़ार में बिकने वाले जूसेस हैं या कोल्ड ड्रिंक्स हैं, ये आपको बिल्कुल नहीं लेनी, या आप इन्हें बिल्कुल ना लें या कम लें, ये आपको बिल्कुल नहीं लेने हैं। इसके अलावा अगर हम सब्जियों की बात कर लें तो सब्जी में जो सबसे ज़्यादा खाई जाती है वो है आलू। आयुर्वेद में आलू को बिल्कुल निकृष्ट बताया गया है, यानी न्यूट्रिशनल वैल्यू बिल्कुल ज़ीरो है, तो आलू को बिल्कुल ना खाएँ। इसके अलावा जो हाई कार्बोहाइड्रेट सब्जी हैं, जैसे कि अरबी हो गई, ये आपको बिल्कुल नहीं खानी है। शकरकंदी है, ये भी मत खाइए। और फलों में हम बात कर लें तो जो पका केला होता है उसमें भी बहुत अच्छा खासा कार्बोहाइड्रेट होता है, तो उसे ना लें। कच्चा केला आप खा सकते हैं, वो हेल्दी होता है। इसके अलावा जो खजूर हैं वो बहुत मीठे होते हैं, नारियल है, ये आपको नहीं खाना है। अब हम बात कर लेते हैं दूध की। दूध यानी कि फुल फैट मिल्क आपको नहीं लेना है, लेना है तो आपको स्किम्ड मिल्क लेना है या फिर टोन्ड मिल्क लेना है। और सबसे अच्छा जो मैं बार बार बताती हूँ, अगर गाय का दूध मिले वो बेस्ट है, वो आप ले सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि किसी भी फल के साथ आप दूध को मिक्स करके ना लें।
फलों के साथ जब भी हम दूध को मिक्स करते हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं है, एक तरह से विरुद्ध आहार होता है। अक्सर लोग फलों के साथ मिक्स करके दूध को उनका शेक बना लेते हैं या स्मूदी बना लेते हैं, लेकिन मेरी आपको यही राय है कि अगर आपको फल खाने हैं वो अलग खाएं और दूध लेना है वो अलग लें। अगर दूध लेना है आपको तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा कफ को बैलेंस करने में हल्दी दूध का है, और हल्दी दूध का ऑथेंटिक तरीका मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी और आई बटन में डाल दूँगी, आप उसे वहाँ से देख लें। और गेहूं का आटा या मैदा ये भी आपको कम करना है। अगर आपको खाना ही है तो आप मल्टीग्रेन आटे का यूज़ करें, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अब हम दूसरे नंबर पर बात कर लेते हैं अम्ल रस की, यानी कि सार। अम्ल रस में क्या क्या आता है, जैसे कि विनेगर आता है, सिरका, इसके अलावा चीज़ आता है। अगर हम फलों की बात कर लें तो पाइनएप्पल है, कीवी है, ये फल आते हैं, ये भी आपको कम लेने हैं या नहीं लेने हैं। अब जैसे नींबू है या आंवला है, आप सोचेंगे ये भी खट्टा है तो ये नुकसान करेगा, लेकिन नहीं, आंवला को तो आयुर्वेद में अमृत बोला है, ये आपको नुकसान नहीं करेगा बल्कि दस तरीके के फ़ायदे और करेगा। तो अगर आपको लेना है तो आप आंवला ले सकते हैं। और खट्टी दही, खट्टी दही का सेवन आपको नहीं करना है, और अगर रात हो तब तो बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये हमने बात कर ली अम्ल रस की। अब हम बात करेंगे लवण रस की। लवण रस यानी कि सॉल्टी, सॉल्ट आपको कम लेना है, सॉल्ट कम लेना है। और कौन सा लेना है, सॉल्ट में यूज़ करें सेंधा नमक का। लेकिन अगर आपको हाइपोथायरॉयडिज्म है, जो जनरली इन डिजीज़ में होता है, तो आप हाइपोथायरॉयडिज्म में आयोडीन युक्त नमक जो भी आप यूज़ कर रहे हो उसमें सेंधा नमक को मिक्स कर लें, ऐसे नमक का यूज़ करें। तो तीन रस, मधुर, अम्ल, लवण, ये आपको मिनिमाइज़ करने हैं, ये आपको कम करने हैं। अब हम बात करेंगे कटु, तिक्त और कषाय रस की। तो आपको सेवन करना है कटु, तिक्त और कषाय रस का। ऐसा क्यों? क्योंकि कटु, तिक्त, कषाय जो होते हैं वो कफ का शमन करते हैं। कफ का शमन होगा तो बीमारी ठीक होगी। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कटु की, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पंजेंट, यानी कि वेरी हॉट, यानी कि तीखा। तो तीखे में कौन कौन से फूड आइटम आ सकते हैं? सबसे पहले तो मिर्च, वो मिर्च तीखी होती है, चाहे लाल हो, चाहे हरी हो, चाहे काली मिर्च हो। इसके अलावा हल्दी है, प्याज है, मूली है, शलजम है, दालचीनी है, तो ये सभी थोड़े से कटु होते हैं। इन सब का आप अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा मिर्च खाएं, नहीं, ऐसा नहीं है। आप मिर्च को लिमिट में खाएं जितना आप खा सकते हैं, और अगर आपको एसिडिटी वगैरह है तब तो बिल्कुल भी ना खाएं। इसके अलावा अब हम नेक्स्ट बात करते हैं तिक्त की। तिक्त मतलब कि कड़वा। कड़वे में क्या आप सब्जियां कौन-कौन सी खा सकते हैं, जैसे कि बैंगन है, लौकी है, तुरई है, टिंडा है, करेला है, ये सब बहुत अच्छी सब्जियां हैं। सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। और सबसे अच्छी सब्जी जो आयुर्वेद में बताई है वो है पटोल, यानी परवल की सब्जी, तो ये भी आपको बहुत फ़ायदा करेगी। अब हम बात कर लेते हैं कसैले की, यानी कि एस्ट्रिंजेंट इंग्लिश में जिसे कहते हैं, यानी कसैलापन, कषाय जो होता है।
तो इसमें अगर हम कच्चा केला देखें तो उसमें कसैलापन है या ब्रोकली में कसैलापन बोला हुआ है, तो आप ये खा सकते हैं। इसके अलावा अगर हम फलों पे जाएं तो फलों में क्या सेब है, अनार है, ये भी अच्छे हैं आपके लिए। दालों में छोले हैं, राजमा है, ये भी आप खा सकते हैं, लिमिट में खा सकते हैं। दाल आप कोई भी खा सकते हैं, लेकिन जो मैंने पहले भी मना किया है, आप सोयाबीन की दाल ना खाएं, इसके अलावा आप खा सकते हैं। तो ध्यान रखें, आपका खाना होना चाहिए low calorie and well cooked, freshly cooked and light food होना चाहिए, ईजिली डाइजेस्टेबल होना चाहिए एंड वेल स्पाइस्ड, यानी कि अदरक, जीरा, हल्दी एंड इन सब से छुका हुआ होना चाहिए, क्योंकि ये अच्छा होता है कफज प्रकृति के लिए। इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है कि आप नॉनवेज ना लें, और जब भी आप मील लें तो ऐसा ना हो कि दिन भर में आप दो ही मील ले रहे हैं लेकिन अच्छे से पेट भर के, नहीं, आप छोटी छोटी मील लें और उसको बार बार लें। और अननेसेसरी स्नैक्स जो हम बीच बीच में लेते हैं या नमकीन है, बिस्किट है, ये बिल्कुल ना लें, इन्हें अवॉइड करें। इसके साथ ही आप किसी भी किस्म का अल्कोहल है या और कोई कार्बोनेटेड ड्रिंक है, इनको बिल्कुल ना लें। और रिफाइंड ऑयल की मैं यहाँ पे बात ज़रूर करूँगी, रिफाइंड ऑयल को बिल्कुल हाथ ना लगाएं। अगर आपको यूज़ ही करना है तो खाने में आप गाय का घी यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल यूज़ कर सकते हैं। तो ये है मेरी तरफ से आपके लिए कफज diet plan. अगर आपने अच्छी डाइट फॉलो कर ली तो आधी से ज़्यादा बीमारी से आप ऐसे ही लड़ सकते हैं। यकीन मानिए, आप डाइट को नज़रअंदाज मत करिए और डेफिनेटली आप ये डाइट फॉलो करें और रिज़ल्ट आपके सामने होगा। तो वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए thank you.